Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। PI Industries पे मेरा प्रीवियस वीडियो आप डेफिनेटली देखो, एट्थ अप्रैल वाला, आपको अच्छी तरीके का एनालिसिस मिलेगा। एंड मैं जो पोजीशन बताया हूँ वहाँ पोजीशन से स्टॉक गिरा नहीं गिरा ये भी आपको समझ में आएगा। दोस्तों मैं सजेस्ट करूँगा आप इस वीडियो को देखो एट्थ अप्रैल के, आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि मैं PI Industries में क्या एनालिसिस दिया था। मैं ये एनालिसिस दिया था, स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन का ब्रेकआउट यहाँ पे बना, तो मार्केट में कभी भी इस तरीके का ब्रेकआउट बनता है। फॉर एन एग्जांपल ये ब्रेकडाउन है, ठीक है, ये ब्रेकडाउन है। अगर स्टॉक इसको ब्रेक कर रहा है तो यहाँ पे क्या बनेगा, नो ट्रेडिंग जोन बनेगा। स्टॉक इस तरीके से इधर आके यहाँ से ब्रेकआउट दे के ऊपर जाना चाहिए, तो हमारी एंट्री यहाँ पे होगी। अगर इधर ब्रेकआउट नहीं ब्रेक कर रहा है तो फॉल होगा। ये था मेरा एनालिसिस PI Industries पे। आप देख सकते हैं मैं क्या बताया, रिटेस्ट करेगा तो ठीक है, रिटेस्ट नहीं करेगा तो स्टॉक के अंदर फॉल। अब ये रिटेस्ट हम लोग कैसे पहचानेंगे, सिंपल है, प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे हम लोगों को यहाँ पे जो रेड कैंडल मिला, ग्रीन कैंडल यहाँ पे क्लोज होना चाहिए, ऊपर ओपन ऊपर क्लोज होना चाहिए, तो वो ब्रेकआउट है। अगर वैसे नहीं करते हुए तीसरा कैंडल या चौथा कैंडल वो बना रहा है, इसका मतलब ये एक फेक ब्रेकआउट है, जानबूझ के पब्लिक को ट्रैप करते हुए फॉल करेगा, जो फॉल किया है स्टॉक। अभी जब स्टॉक फॉल किया है 200 EMA के पास यहाँ पे रेड कैंडल बनाया। अगर अगले हफ्ते नेक्स्ट वीक सिक्स्थ मई से लेके टेंथ मई के इन बिटवीन यहाँ कहीं पर भी पहला ग्रीन कैंडल बनाता है 200 EMA के पास, 200 EMA के पास पहला ग्रीन कैंडल बनाता है तो रैली है। अगर नहीं तो स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल कहाँ पे है, यहाँ पे है। एंड जो स्टॉक भागा ब्रेकआउट लेवल कहाँ पे है, वो यहाँ पे है। इन बिटवीन ब्रेकआउट लेवल हमारा यहाँ पे है। अगर पोजीशन होगा तो इन बिटवीन यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है। अगर मुझे यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिला, मैं नेक्स्ट वीडियो प्रॉमिस करता हूँ अपलोड करूँगा, वहीं दूंगा। अगर मुझे यहाँ पे अपॉर्चुनिटी नहीं मिलते हुए स्टॉक यहाँ पे जाता हुआ दिखा तो मैं यहाँ पे प्रॉमिस करता हूँ यहाँ पे डेफिनेटली मैं वीडियो अपलोड करके बताऊँगा। अभी के लिए स्टॉक में स्ट्रॉन्ग सेलिंग है, प्रॉपर सेलिंग है। स्टॉक अगर ओवर सोल्ड हो रहा है तो स्टॉक ऊपर के लेवल डिप्रिसिएट करेगा, ऊपर के लेवल नहीं देगा। हमें नीचे के टारगेट लेके चलना है। अगर नीचे के टारगेट लेके चलना है तो स्टॉक को नीचे गिरना ही है, तो स्टॉक नीचे गिरेगा। आप थोड़ा वेट करो मेरे नेक्स्ट वीडियो का एनालिसिस का, एंड आप उसके अंदर बाद में पोजीशन लेना जब मैं बताऊंगा। यही था मेरा एनालिसिस PI Industries पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.